Hello everyone, I'm Vinay Rajoria and I'm so glad you're back on my channel. तो I hope आप लोग सब ठीक रहे होंगे और लेक्चर सुन रहे होंगे जिसमें आपको कुछ सीखने को मिला होगा। बहरहाल तो आज हम फिर मिल रहे हैं फिर किसी राइटर, पोएट, किसी थिंकर, दार्शनिक, किसी साहित्य, किसी कविता, किसी उपन्यास के उधेड़बुन करने के लिए, उसको डिकंस्ट्रक्ट करने के लिए, समझने के लिए कि आखिर साहित्य क्या कहता है, क्यों ज़रूरी है और हम क्या सीख सकते हैं उससे और आज भी कितना रेलेवेंट रहता है और कितना ज़रूरी है आज के युग में, आज के समय में पढ़ना, कितना पढ़ना, लिखना और ऐसे सवालों से एंगेज करना जो हमें मुतासिर करते हैं, जो हमें मूव करते हैं, जो हमें अनसेटल या अनकंफर्टेबल करते हैं, जो चाहते हैं कि हम सोचने पे मजबूर हों। बहरहाल आज जो मेरे दिमाग में कविता है जिस बारे में आज मैं बात करूंगा वो कविता है Sympathy है कविता का नाम, जो कि 19वीं सदी के एफ्रो अमेरिकन, नाइनटीन सेंचुरी के Afro American writer Paul Laurence Dunbar ने लिखी है। और ये कविता काफ़ी मशहूर है स्कूलों में, कॉलेजों में, अमेरिका के, दुनिया भर के स्कूलों में, हिंदुस्तान में भी पढ़ाई जाती है, पढ़ी जाती है। और ये आज भी बहुत रेलेवेंट है क्योंकि ये Racism के टॉपिक को बहुत ही पॉइग्नेंटली, बहुत ही खूबसूरती से छूती है, समझाती है और उसको एक्सप्रेस करती है। क्योंकि Paul Laurence Dunbar खुद भी एक एफ्रो अमेरिकन थे और उन्होंने वो Racism का दुख झेला था जो उन्होंने इस कविता में ट्रांसलेट किया, वो दर्द उनका जो अपना है, जो अनुभव किया था उन्होंने, वो उन्होंने इस कविता में उतारा है। तो आज मैं उसी कविता के बारे में, उसके ऐतिहासिक घटनाक्रम, हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट के बारे में, Paul Laurence Dunbar के खुद की बायोग्राफी, उनकी जीवन के बारे में बात करेंगे हम। बहुत इंटरेस्टिंग आज डिस्कशन होने वाली है। लेक्चर जैसा कि होता है कई बार बहुत लंबा हो सकता है, लेकिन आप फिक्र मत करिए, मैं टाइम स्टैम्प्स डाल देता हूँ, तो अगर आपको जो हिस्सा सुनना पहले पसंद हो मे बी एग्जाम्स के लिए, तो वो आप पहले सुन सकते हैं। कभी फुर्सत हो तो फिर पूरी इकट्ठी सुनिए। पर खैर आज हम इस पे बात करेंगे। तो आज के लेक्चर की शुरुआत मैं Paul Laurence Dunbar की लाइफ के बारे में बताता हूँ और आपको बायोग्राफी में ले चलता हूँ कि उनका जीवन क्या रहा, उनके अपने अनुभव क्या थे। ऐसा करने के पीछे जो मेरी मेन मंशा है वो ये है कि आप देखेंगे जो पोएम है Sympathy, उसके अंदर जो दुख है वो एक पक्षी के माध्यम से बताया गया है। जो पूरी पोएम है Sympathy, अभी हम रीड करेंगे, पूरा तफसील से डिस्कशन करेंगे, मैं स्टैंजा बाय स्टैंजा आपको समझाऊंगा पोएम क्या है। तो अब उसमें देखेंगे जो पोएम है उसमें जो सेंट्रल मेटाफर है, जो सेंट्रल सिंबल है, वो एक पक्षी का है जो कैद हुआ हुआ है। अब आप देखेंगे वो जो पक्षी है असल में कविता पक्षी की नहीं है, वो पक्षी का सिंबल असल में एफ्रो अमेरिकन का सिंबल है, ब्लैक्स का सिंबल है, जो अमेरिका के अंदर कैद महसूस कर रहे थे, जो महसूस कर रहे थे कि किस तरह से लीगल जो कानून है, उनके साथ जो भेदभाव होता है, भेदभाव के जो कानून है, उन्होंने उनको जकड़ा हुआ है। पर आप देखेंगे जो दुख है उस पक्षी का, वो जो पक्षी घायल पक्षी है, उसका जो दुख है वो Dunbar का अपना दुख है, वो उन्होंने झेला हुआ है, अनुभव किया हुआ है। वो किसी का उधार लिया हुआ दुख नहीं बोल रहे हैं, वो ना किसी दूसरे का अनुभव को वो लिख रहे हैं, वो उनका अपना झेला हुआ, उनका और उनके जैसे कई लाखों एफ्रो अमेरिकन के दुख को वो बयान करते हैं इस कविता में। बहुत ही पावरफुल Poem है, प्रोटेस्ट लिटरेचर है ये, जिसके अंदर इवन दो भाषा बहुत खूबसूरत है, बहुत क्लासिकल लैंग्वेज में लिखा हुआ है, बहुत सिस्टमेटिक स्ट्रक्चर्ड है, पर आप देखेंगे उसमें एक उदासीनता, एक गहरी निराशा है जो ब्लैक्स की सिचुएशंस को समझा रही है अमेरिका के, और इसलिए वो आज भी रेलेवेंट है। पर बहरहाल Paul Laurence Dunbar का जीवन जानना इसलिए जरूरी है ताकि हम देख सकें उस पक्षी की मायूसी में, पक्षी की मायूसी से ज्यादा डनबर का, डनबर की मायूसी है, डनबर की उदासीनता, उनकी अपनी होपलेसनेस और हेल्पलेसनेस की सेंस है कि आखिर क्या होगा, एक सेंस ऑफ एलियनेशन है वो डनबर का अपना है, और हम देखेंगे अभी उनके जीवन को जब समझेंगे। बहरहाल उनके जीवन में की बात करने के साथ साथ मेरा जो मेन इंटेंशन, एक दूसरी मतलब मेन तो वो है, लेकिन सेकंड इंटेंशन जो है मेरी वो ये कि मैं आपको एफ्रो अमेरिकन्स के बारे में बताना चाहता हूँ। आप देखेंगे इस Poem को पढ़ने के बाद डनबर को तो समझ में आता ही आता है, लेकिन आप एक ब्रॉडर क्वेश्चन जो है जिस पर आपका ध्यान केंद्रित होना भी चाहिए और होता भी है, वो है कि एफ्रो अमेरिकन लोग का इतिहास अमेरिका में क्या रहा है, किस तरह के जुल्म उन्होंने 400-500 साल से झेले हैं, कैद का जीवन क्या होता है, कैसा जीवन होता है जब आप किसी की वस्तु बन जाते हो, जब आपको खरीदा बेचा जाता है, आपको जानवरों की तरह आपके साथ बर्ताव किया जाता है, उस जीवन का इतिहास क्या है। तो आज हम उस पर भी बात करेंगे, उस पर भी बात करना जरूरी है। तो आप देखेंगे एफ्रो अमेरिकन्स के बारे में मैं इस वीडियो में बात करूंगा कि किस तरह से लोग हैं, कौन एफ्रो अमेरिकन्स आए कहाँ से, अफ्रीका से कैसे सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी में इन्हें अमेरिका ले जाया गया ताकि भैया रुई और शुगर यानी गन्ने के खेतों में इन्हें काम करा, इन्हें मजदूरी कराया जाए, जबरदस्ती जबरन काम कराया जा सके, और किस तरह से ओवर द टाइम ये अमेरिका के समाज का हिस्सा बनते चले गए, और बाद में 400-500 साल का इतिहास है किस तरह से ये वाइट्स जो, जो अमेरिका के नागरिक थे उनसे लड़ते आए हैं, झगड़ते आए हैं ताकि इन्हें भी बराबरी मिले अमेरिका में। आखिर इन्होंने भी खून पसीने से इस देश को सींचा है, उन्हें भी उस देश में बराबरी मिले। आप देखेंगे इसी इतिहास का एक बहुत लंबा इतिहास है ये Racism का अमेरिका के अंदर, किस तरह से उन्होंने अपने हकों के लिए फाइट किया है। आप देखेंगे इसी इतिहास का एक हिस्सा है, आपने देखा होगा अमेरिकन सिविल वॉर एक हिस्सा है, अब्राहम लिंकन की कहानी, किस तरह से अब्राहम लिंकन जो शानदार राष्ट्रपति रहे अमेरिका के, उन्होंने नॉर्दर्न और सदर्न स्टेट्स के बीच में जो स्लेवरी के मुद्दा था उस पर जंग लड़नी पड़ गई। इधर मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप अमेरिकन सिविल वॉर के बारे में जानना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो भी हाल ही में बनाकर अपने चैनल पर डाली थी। मैं आपको सजेस्ट करूंगा ये lecture सुनने से पहले एक बार आप वो वीडियो देख लें, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आपको उसमें कंटेक्स्ट मिलेगा, क्योंकि देखेंगे अमेरिका की जो सिविल वॉर है वो भी इसी स्लेवरी के मुद्दे पर हुई है और बहुत रेलेवेंट लगेगा। अभी हम बात करेंगे आगे तो आप छूटा हुआ महसूस नहीं करेंगे, आपको काफी तफसील से मैंने वीडियो बनाई है, वो आप एक बार देख लीजिए। बहरहाल अमेरिकन सिविल वॉर तो एक कड़ी है इस कहानी की, आप उससे पीछे जाएंगे तो आप देखेंगे आपने बुकर टी वॉशिंगटन का नाम सुना होगा, जिन्होंने अप फ्रॉम स्लेवरी नाम की बहुत ही मशहूर अगेन एंटी एंटी Racism एक किताब लिखी, Racism के खिलाफ समझाते हुए अपनी बायोग्राफी लिखी है उन्होंने कि वो भी एक स्लेव थे अमेरिका के अंदर, उनके अनुभव क्या रहे। तो बुकर टी वॉशिंगटन है, फ्रेडरिक डगलस है। मजे की बात है ये दोनों ही जो लोग हैं जो इनको कहते हैं एबॉलिशनिस्ट थे, यानी जो स्लेवरी को अबॉलिश करने के लिए अमेरिका में मुहिम चला रहे थे, रिफॉर्मर्स थे, ये डनबर के ही समकालीन यानी कंटेम्प्रेरी डनबर इनको जानते भी थे। अभी हम बात करेंगे इस पर। आप देखेंगे इसी इतिहास की एक कड़ी हमको कहाँ जाकर मिलती है। आपने रोजा पार्क्स के बारे में सुना होगा, वो औरत जो मॉन्टगोमरी अलाबामा के अंदर बस में बैठी होती है व्हाइट्स वाली सीट पर और उठने से मना कर देती है और अमेरिका में बवाल मच जाता है। उसी के बाद उसी घटनाक्रम में आपने एम एल के मार्टिन लूथर किंग के बारे में सुना होगा, वही उनकी आई हैव अ ड्रीम जो फेमस स्पीच है जो उन्होंने लिंकन मेमोरियल पर दी, वो भी इसी घटना का हिस्सा है। आगे आप बढ़ेंगे तो देखेंगे जो बराक ओबामा जो अमेरिका के बहुत अच्छे राष्ट्रपति रहे अभी हाल फिलहाल हाल ही के दिनों में, वो भी इसी इतिहास का हिस्सा है। In fact Barack Obama Afro American descent के पहले इंसान है अमेरिका में जो 2008 में राष्ट्रपति बने बने। आप देखेंगे और आप लेटेस्ट आ जाइए तो ब्लैक लाइव्स मैटर एक मूवमेंट बहुत चला अमेरिका के अंदर, वो भी इसी घटना, इसी इतिहास का हिस्सा और इसलिए ये आज भी रेलेवेंट है और इसलिए Paul Laurence Dunbar को पढ़ना आज भी बहुत जरूरी है। अक्सर लोग पूछते हैं कि क्यों पढ़े भाई साहब उनको, क्या पढ़ा है, why should we care about him. You will see that it is living history. आज भी Racism की जहां भी दुनिया में आपको असर नजर आएगा, खासतौर पे अमेरिका में, क्योंकि ये अमेरिकन एफ्रो अमेरिकन हिस्ट्री की मैं बात कर रहा हूँ, तो आप पाएंगे कि कितना रेलेवेंट है। और Paul Laurence Dunbar इसी इसी इतिहास के अंदर इसमें कितना स्ट्रगल है, कितना खून बहा है, कितने जाने गई हैं इस इतिहास में, उस एक इतिहास की, उस, उस खूंखार इतिहास की एक कड़ी है जो Paul Laurence Dunbar है। और वो इस पूरे दुख को, इस समाज के दुख को, इस समाज की पीड़ा को कि किस तरह से डिसएनफ्रेंचाइज समाज है, एक ऐसा समाज है जिसे इक्वल सिटीजन नहीं माना जाता, सेकंड क्लास सिटीजन कहते हैं आज की जबान में, सेकंड क्लास सिटीजन माना जाता है, जिन्हें जानवरों की तरह कंट्रोल किया जाता है, जिन्हें ओन किया जा सकता है, जिनकी खरीद बेच होती थी, उस समाज का इतिहास की एक कड़ी हमें डनबर में मिलेगी। और उनकी कविता Sympathy इसी दुख, इसी पेनफुल हिस्ट्री को बयान करती है। और आप देखेंगे बहुत ही दिल को छू देने वाली कवि, छू लेने वाली कविता, हार्ट रेंडरिंग वर्स है जो आज हम पढ़ेंगे। So who is Paul Laurence Dunbar? आज पहले डनबर पर ही बात करते हैं। आप देखेंगे Paul Laurence Dunbar 19वीं शताब्दी में पैदा हुए, 19वीं शताब्दी नाइनटीन सेंचुरी के एंड वाले हिस्से में, तो 1872 में उनका जन्म हुआ। वो एक एफ्रो अमेरिकन थे। इसका मतलब यानी उनके जो एंसेस्टर्स थे वो अफ्रीका से लाए हुए बंधुआ मजदूर थे जो अमेरिका में शुगर और कॉटन की प्लांटेशंस पे बुनियादी तौर पे काम करने के लिए लाए गए। लेकिन डनबर अमेरिका में ही जन्म लिए थे, लेकिन उनकी एंसेस्ट्री तो अफ्रीका से ही थी। आप देखेंगे उनकी जो मौत हुई वो 1906 में हो गई, यानी 34 इयर्स का बहुत छोटा जीवन रहा उनका। और उस छोटे से जीवन के अंदर उन्होंने कई कविताएं लिखी, कहानियां लिखी, नॉवल भी लिखे। और आप देखेंगे कि ये जो उनकी 1906 में मौत हुई, इसका कारण ट्यूबरकुलोसिस बताया जाता है, जो उस समय पर इनक्योरेबल था। आप देखेंगे आज तो टीबी बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, कोई भी कोर्स ले सकता है, सरकारी अस्पतालों के अंदर भी कोर्स है, तो ईजी है रिजॉल्व करना, उसको कोई बड़ी बीमारी नहीं। पोलियो भी एक बड़ी बीमारी नहीं रही, उस समय पर बहुत बड़ी बीमारी थी और उसका इलाज नहीं था अमेरिका में, तो उनकी जान चली गई बीमारी के। पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि उतने ही छोटे काल में उन्होंने इतना कुछ लिखा।
आप देखेंगे Paul Laurence Dunbar के जो माँ बाप हैं वो भी स्लेव्स थे, यानी वो भी बंधुआ मजदूरों की तरह केंटकी नाम का एक स्टेट है, राज्य है अमेरिका के अंदर, वहाँ पर मजदूरी करते थे सिविल वॉर से पहले। अमेरिकन सिविल वॉर आप देखेंगे 1861 से 65 तक लड़ी गई। मैं बता चुका हूं, आपने वीडियो नहीं देखी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, देख लीजिए, आपको पूरा डिटेल में क्लियर हो जाएगा। तो अमेरिकन सिविल वॉर किस मुद्दे पर लड़ी गई? स्लेवरी के मुद्दे पर। आप देखेंगे नॉर्दर्न स्टेट्स हैं, सदर्न स्टेट्स हैं। नॉर्दर्न स्टेट्स के लीडर अब्राहम लिंकन थे, जिन्होंने जंग लड़ी ताकि स्लेवरी को खारिज कर सके, स्लेवरी एंड करने के मुद्दे पर ही जंग हुई, बाद में उन्होंने कर भी दी। उन्होंने डिक्लेरेशन बाद में किया 1863 के, 1863 में उन्होंने डिक्लेरेशन किया कि सारे साउदर्न स्टेट्स में जो स्लेव्स हैं वो फ्री हो गए। तो Dunbar के जो माँ बाप है वो भी उन्हीं स्लेव्स में थे जो कि केंटकी नाम की स्टेट में गुलामी कर रहे थे, स्लेव्स थे। Dunbar के जो पिता थे वो सिविल वॉर खत्म होने से पहले ही भाग गए थे। वो उन स्लेव्स में थे जो भाग कर नॉर्दर्न स्टेट्स की तरफ चले जाते थे, क्योंकि वहाँ पर जो ब्लैक अमेरिकन हैं उनके लिए थोड़ी रिहाइश आसान जीवन था, उतनी कठिनाई वहाँ पर उनको स्लेव नहीं माना जाता था, उनके लिए कठिनाइयाँ कम थी। तो उनके पिता तो वॉर खत्म होने से पहले ही भाग गए। इंटरेस्टिंग बात है, अभी हम इस पे आगे मैं बात करूँगा, ऐसे सिर्फ Dunbar के पिता ने ऐसे बहुत सारे स्लेव्स थे जो कि इतने खराब कानून से, इतना खराब जीवन से जो सदर्न स्टेट्स में उनको जीना पड़ता था, वहाँ से भाग कर जॉर्जिया के अंदर हो गया, टेक्सास के अंदर हो गया, यहाँ से भाग भाग कर अंडरग्राउंड रेल रोड एक नेटवर्क हुआ करता था, यानी सुरंगें बना रखी थी, ट्रेन्स का माध्यम था जिसके अंदर रिहाइश है, रहने का, सोने का रास्ता हुआ करता था, जिससे सदर्न स्टेट्स के जो स्लेव्स हैं जो इतने खराब माहौल के अंदर क्योंकि काम करते थे, जहाँ उनको मतलब आप मानिए मारा पीटा जाता था, औरतों का बलात्कार किया जाता था, इतनी खराब हालातों से बचने के लिए इंसान इतना, आप समझ सकते हैं कि कितनी खराब हालत रही होगी कि उन्हें भागना पड़ रहा है अपनी जान पर। और जब पकड़े जाते थे तो, तो उनकी हत्या, मतलब उनको आप मानिए अगर जो स्लेव भाग रहा है, मान लीजिए वो पकड़ा गया, उसको पकड़ कर पब्लिकली जलाया जाता था, कोड़े मारे जाते थे, लिंचिंग की जाती थी, ताकि एक एग्जाम्पल सेट हो जाए कि बाकी कोई हिम्मत ना करे। तो इस तरह का खतरनाक डोमिनेशन है, इतनी अथॉरिटी है कि उनको रोका जा रहा है, क्योंकि सबको पता है कि ऐसी हालात में कोई काम करना नहीं चाहता। कुछ स्लेव्स ने हिम्मत की भागने की। अगर आपको कभी ये एंगल समझना है इतिहास का, अमेरि-, अफ्रीका, अफ्रो अमेरिकन इतिहास का, तो एक हाल ही में एक अमेज़न प्राइम पर एक सीरीज आई है अंडरग्राउंड रेल रोड, वो आप जरूर देखिएगा, बहुत ही खूबसूरत है वो अमेज़न पर जो वेब सीरीज है, उसमें आप देख पाएँगे इसी कहानी पर है किस तरह से अंडरग्राउंड रेल रोड से के माध्यम से स्लेव्स भागा करते थे। उसके अंदर कोरा नाम की एक लड़की की कहानी है, तो वो आप जरूर देखिएगा, मैंने तो हाल ही में देखा, तो उससे आपको काफी अंदाजा मिलेगा। आपने हैरियट टबमैन का नाम सुना होगा, एक औरत थी, वो भी एबॉलिशनिस्ट रिफॉर्मिस्ट थी इसी टाइम पर, जिन्होंने तेरह बार जोखिम उठाया सत्तर से ज्यादा स्लेव्स को सदर्न स्टेट से नॉर्दर्न स्टेट्स तक ले जाने के लिए। तो ये उसी इतिहास की बात हो रही है जब हम Paul, Paul Laurence Dunbar की बात करते हैं। तो उनके पिता तो ऐसे ही भाग गए थे, लेकिन उनकी माँ वहीं रह गई थी। लेकिन जब 1865 में नॉर्दर्न स्टेट्स, जो अब्राहम लिंकन जिसके लीडर थे, जब उन्होंने सदर्न स्टेट्स के ग्रुप जिसको कन्फेडरेसी कहते थे उनको हरा दिया जंग में और थर्टींथ अमेंडमेंट को लागू किया, यानी थर्टींथ चेंज लाए उसके अंदर अपने संविधान में और स्लेवरी को कानूनी तौर पर अबॉलिश किया, उसको इमेंसिपेशन कहते हैं, यानी आज़ाद कर दिया सदर्न स्टेट्स के जो स्लेव्स थे उनको आज़ाद किया नॉर्दर्न स्टेट्स की आर्मीज में। उन्हीं आज़ाद हुए हुए मजदूरों स्लेव्स में एक डनबर की माँ भी थी जो कि उसी समय आज़ाद हुई। तो अब देख पा रहे हैं कि डनबर के माँ बाप ने भी वो दुख झेला था और उसका असर डनबर पर भी आएगा। ये उनके परिवार से भी उन्हें मिला था कि he knew from his loved ones, from his parents, that how it felt to be a slave in a country, to be working in such harsh, barbaric and you know inhumane conditions. तो यहाँ पे एक एंगल बहुत इंटरेस्टिंग है। इसके अलावा डनबर जिस समय पर रह रहे, अब देखिए अमेरिकन सिविल वॉर के बाद का जो वक्त है, स्लेव्स को आजाद कर दिया अमेरिका की आर्मी ने, तो इसके बाद क्या किया कि जो नॉर्दर्न स्टेट्स हैं और जो राष्ट्रपति हैं, सरकारी तौर पर एक मुहिम चलाई गई कि अब जो स्लेव्स फ्री हो गए हैं, जो इमेंसिपेशन हो गया स्लेव्स का, इनके लिए कुछ रिहाइश, कुछ मतलब एफर्मेटिव एक्शन जिसको आजकल कहते हैं, कि सरकारी तौर पर कुछ मुहिमें, कुछ पॉलिसी चलाई जाए ताकि इन लोगों को जो आज़ाद हुए हैं अभी, इनको मेन स्ट्रीम अमेरिकन समाज के अंदर उनको कुछ सुविधाएं दी जाए, उनके बच्चों को एजुकेशन दी जाए, उनको भी उनको भी मतलब जीने का फिर से मौका दिया जाए, उनको नौकरियां मिले, अच्छा खासा जीवन मिले। इस पीरियड को हम कहते हैं रिकंस्ट्रक्शन का पीरियड है अमेरिकन इतिहास में, जो अमेरिकन सिविल वॉर के बिल्कुल बाद शुरू हुआ। आप देखेंगे Paul Laurence Dunbar American civil war वाले हिस्से में नहीं है, वो उनके माँ बाप का इतिहास था। Paul Laurence Dunbar जिस समय अमेरिका में रह रहे और जिस समय का इतिहास रियलिटी उन्हें झेलनी पड़ रही है, वो रिकंस्ट्रक्शन एरा है। उस पर मैं भी आता हूँ। Paul Laurence Dunbar इंटरेस्टिंग बात है, रिकंस्ट्रक्शन एरा है तो इस वजह से उनको स्कूल जाने का मौका मिला, उन्हें पढ़ने का मौका मिला जो उनके पेरेंट्स को नहीं मिला था। पर आप देखेंगे Paul Laurence Dunbar, मौका तो मिला उन्हें, लेकिन वो अपनी क्लास में इकलौते, यानी वो ओहायो नाम का एक स्टेट, एक स्टेट है, यानी उनके माँ बाप केंटकी में काम कर रहे थे, मजदूर वहाँ पर मधुआ मजदूर थे, वहाँ से भागे तो ओहायो उनकी माँ आ गई थी। ओहायो के अंदर ही जन्म हुआ Paul Laurence Dunbar का। डेटन एक शहर है, आज भी है वो शहर, डेटन ओहायो के अंदर डनबर पैदा हुए और वहीं पर उन्होंने जीवन बिताया। डनबर अब स्कूल भी गए, पढ़ने भी गए, लेकिन वो अपनी क्लास में इकलौते एफ्रो अमेरिकन थे। इंटरेस्टिंग बात है कि इंटरेस्टिंग पैरेलल है कि आप देखेंगे कुछ कुछ कहानी डनबर की यहाँ पर आपको अंबेडकर जैसी भी दिखेंगी कि जिस तरह से जब अंबेडकर ने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि जब उन्हें पढ़ने का मौका मिला क्योंकि उनके पिताजी सूबेदार थे, तो आप देखेंगे अंबेडकर को जो पढ़ने का मौका मिला तो वो अपनी क्लास में इकलौते दलित स्टूडेंट थे, एक ऐसे समाज से आते थे जिन जिसके अंदर पढ़ना अलाउड ही नहीं था, लेकिन इतनी कमी है कि वो इकलौते बने अपनी क्लास में पढ़ने वाले, उनको भी वो पोजीशन मिली जो डनबर को थी कि ऐसे वंचित समाज से आने के बाद एक ही बच्चा है जो अपनी क्लास में है। और बिल्कुल अंबेडकर की भी कहानी आप देखें, डनबर की भी देखें, दोनों पढ़ने में बहुत अच्छे थे, दोनों ही आप देखेंगे अपनी कमियों और अपने बैकग्राउंड के बावजूद जो उनको डिसएडवांटेजेस समाज ने दिए और डिसएडवांटेज जिससे वो आ रहे हैं, उन सबको पीछे छोड़कर उन्होंने अपनी इंटेलेक्चुअल प्रोवेस, अपनी इंटेलेक्ट को, अपने टैलेंट को समाज को दिखाया। और मज़े की बात एक और है कि अंबेडकर तो लॉयर बने, आगे जाकर उन्होंने वकालत पढ़ी, डनबर भी वकालत पढ़ना चाहते थे, लेकिन अंबेडकर की कहानी इसमें थोड़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रही कि उन्हें स्कॉलरशिप मिली तो वो बाहर पढ़ने भी गए।
डनबर की माँ के पास इतना पैसा नहीं हो पाया कि वो डनबर को पढ़ा सकें। तो डनबर का भी ख्वाहिश थी जीवन के अंदर कि वो लॉयर बने, पर माँ के पैसे, माँ के पास पैसे नहीं थे, तो अभी हाल ही में आज़ाद हुए हैं, तो इतना भी सपोर्ट नहीं था कि बच्चे को बहुत अच्छे कॉलेज में भेज सकूँ। इसमें दूसरा कारण ये भी कि उस समय भी अमेरिका का समाज, क्योंकि अभी हाल ही में जंग से निकला है और एकदम से भी अब कोई यूटोपिया एक, एकदम से ही बराबरी भी नहीं आएगी, समाज को बदलने में बहुत वक्त लगता है। जंग पाँच साल की थी लेकिन समाज को बदलने में पाँच सौ साल लग जाते हैं। तो इस समाज के अंदर बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस भी थे जो कि ब्लैक अमेरिकन्स को अलाउ ही नहीं करते थे पढ़ना, उसको उनको एडमिशन ही नहीं देते थे क्योंकि वो ब्लैक्स थे। आप देखेंगे येल और कोलंबिया ऐसी यूनिवर्सिटीज़ है जो बहुत महान विश्वविद्यालय है, लेकिन उस समय पर वो भी Racism की असर में नजर आते हैं और वो एडमिशन नहीं दे सकते। तो इतनी सारी समस्याओं की वजह से डनबर का जो ख्वाब था लॉयर बनने का वो नहीं बन पाए। उनको पढ़ाई, अपनी स्कूल की पढ़ाई ख़त्म करने के बाद छोटी मोटी नौकरियां वो डेटन में ही ढूंढते रहे कि कहीं ना कहीं मिल जाए। छोटी मोटी नौकरियां उन्होंने की भी। बाद में जाकर उन्हें लिफ्ट ऑपरेटर का काम मिला, लिफ्ट चलाने का काम मिला, और उसी के साथ साथ वो लिखना पढ़ना यानी शायरी लिखना, शायरी छपवाना और कविताएं लिखना शुरू कर चुके थे। और बाद में जाकर उन्होंने, इंटरेस्टिंग बात है, डनबर एक ऐसे अफ्रो अमेरिकन राइटर बने जो आगे जाकर अपनी लेखन से, अपनी लिखावट को ही बेच बेच कर, अपनी किताबें जो उन्होंने छपाई थी कविताओं की, उनको बेचकर ही अपना जीवन चलाने लगे। तो वो राइटिंग से ही अपनी रोजी रोटी अपना चला पाए। बाद में जाकर उन्होंने एक तो वो लिफ्ट ऑपरेटर बने, जो वो कहते भी हैं अपने, जब उनके बारे में पता चलता है कि वो लिफ्ट ऑपरेटर के साथ साथ इसलिए भी पसंद था उनको करना, मतलब वो करना पड़ भी रहा था उनको, तो इसलिए था क्योंकि वो काम उन्हें लिखने पढ़ने की फुर्सत काफ़ी देता था। लेकिन ये बताया जाता है जो जो डनबर को जानते थे लोग, जो जैसे उनकी वाइफ हो गई, कि जब वो लिफ्ट ऑपरेटर का भी काम करते थे तो भी उनको Racism झेलना पड़ता था, खुद भी बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन होता था उनके वर्क प्लेस पर भी, जिस जिस वजह का जो ह्यूमिलिएशन है, वो जो बेइज्जती महसूस होती थी, वो भी उन्होंने अपनी कविताओं में दिखाया। तो हमने देखा कि Paul Laurence Dunbar को स्कूल जाने का मौका मिला, वो इकलौते अफ्रो अमेरिकन थे अपनी क्लास में। और इंटरेस्टिंग बात है कि वो स्कूल से ही उनके अंदर ये दिखने लगा था कि उनकी जो साहित्यिक विधा है, उनमें जो पोटेंशियल है राइटिंग की, वो स्कूल में ही नजर आने लगी। जैसे मिसाल के तौर पर आप देखते हैं, वो अपने स्कूल की जो लिटरेरी ऑर्गेनाइजेशन थी उसके हेड बने, वो मैगजीन के एडिटर बने, स्कूल में एक अखबार निकलता था उसके अंदर वो कविताएं भी छपवाने लगे। तो उनका टैलेंट बचपन में नजर आने लगता था। इंटरेस्टिंग बात है, मैं जब ये पढ़ रहा था रिसर्च के दौरान डनबर पर, तो मुझे याद आया कि जब मैं भी लिटरेचर का, मुझे भी जब शौक था स्कूल के अंदर और आगे था कि मैं भी साहित्य ही लिखूंगा और लिखता हूँ अभी भी, तो मैं भी अपने स्कूल की मैगजीन का एडिटर हुआ करता था। तो आपको देखता है कि स्कूल से ही वो जो एक शौक लग जाता है कि नहीं हम कुछ लिखें और हम छप जाए, हम भी राइटरों के उसमें क्लास में काउंट करने लगे कि कुछ हमारा लिखा हुआ भी कहीं छप जाए, तो वो अब मैं बहुत रिलेट कर पाया डनबर से। तो देखेंगे डनबर स्कूल में ही वो टैलेंट दिखा पा रहे हैं। इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता दूं, बहुत देखिए कितनी फैसिनेटिंग चीज़ है, कैसे इतिहास जुड़ता है ये समझने को मिलता है कि स्कूल के अंदर जो अखबार निकलता था, जो जिसमें उन्होंने कविताएं छपाई, वो दो लड़के निकाला करते थे, दो भाई थे।
जो अखबार निकाला करते थे, तो उन भाइयों को हम जानते हैं, उन भाइयों का नाम है ऑरविल राइट और विल्बर राइट, जो आप जानते हैं राइट ब्रदर्स के नाम से जाने जाते हैं, जिन्होंने दुनिया का पहला मोटर ऑपरेटेड एरोप्लेन वाला एरोप्लेन बनाया। वो डनबर के क्लासमेट्स और बहुत अच्छे दोस्त भी थे, जिन्होंने डनबर की कविताओं को अपने अखबार में छापा। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग एक फैसिनेटिंग हिस्टोरिकल एनेक्डोट है। बहरहाल स्कूल खत्म करने के बाद डेट, डेटन के अंदर ही Paul Laurence Dunbar ने कई जगह पर जॉब ढूँढने की कोशिश की। उन्होंने कोशिश की कि आसपास के जो बिजनेस हाउसेज हैं वो उन्हें नौकरियाँ दे, लेकिन अपनी रेस की वजह से, उनकी नस्ल की वजह से, क्योंकि वो ब्लैक थे, तो उनको नौकरियाँ नहीं दी गई। यहाँ पर हमें दिखता है किस तरह से वही जो मैंने कहा डनबर के अपने अनुभव है Racism के, वो अपने वो एक्सपीरियंस करते हैं कि just because of my colour of the colour of my skin मुझे वो बराबरी, मुझे वो सारी सुख सुविधाएँ, वो इक्वालिटी, वो आज़ादी नहीं मिलती है। मैं महसूस करता हूँ जैसे मैं बंदी बना गया हूँ कि मैं इस देश का नागरिक हूँ, इस देश में पैदा हुआ हूँ, लेकिन मुझे यहाँ पर बराबर नहीं समझा जाता, मुझे बहुत लुक डाउन अपॉन किया जाता है, मुझे पैसे कमाने के, मेहनत करके पैसे कमाकर अपना घर परिवार चलाने की भी आज़ादी नहीं है। ये जो कैद है, ये जो इम्प्रिजनमेंट है, ये डनबर की अपनी है। बहरहाल तो अब देखते हैं कि डनबर कविताएँ छपाते आगे जाकर इंटरेस्टिंग बात है कि वो एक ऐसे पहले अफ्रो अमेरिकन राइटर और पोएट भी बनते हैं जिनको पूरे अमेरिका में भी पढ़ा जाता है। यानी ऐसा नहीं कि डनबर ने लिखा और फिर उनको भूल गए और उनकी मौत के बाद उन्हें याद किया गया। डनबर के साथ ये चीज आपको नजर आती है कि उनके जीते जी भी उनकी कविताओं को सराहना मिलने लगी, ना सिर्फ ब्लैक रीडर्स और एक्टिविस्ट और राइटर से, बल्कि व्हाइट लोग भी, जो व्हाइट अमेरिकन थे जो कि सहानुभूति रखते थे ब्लैक कॉज के साथ, उन्होंने भी उनको निखारा, बल्कि उनको प्रमोट भी किया और आगे बढ़ाने की कोशिश की। एक एक व्हाइट क्रिटिक का नाम मैं भूल रहा हूँ, पर उन्होंने आगे जाकर जब देखा कि कितना टैलेंट है डनबर के अंदर, हमारे डनबर में, तो उन्होंने उनको बोला कि कोई बात नहीं, तुम पढ़ाई तब नहीं कर पाए थे क्योंकि मैंने बताया ना वो लॉयर बनना चाहते थे, पैसे नहीं थे, पैसे की कमी थी। और आमतौर पे भी आप देखो जो अफ्रो अमेरिकन थे उनके अंदर इकोनॉमिकली वो बहुत कमजोर ही थे। इसका सीधा सा कारण, अगर आपने कार्ल मार्क्स की फिलोसफी पढ़ी है जिसके अंदर वो बेस स्ट्रक्चर सुपर स्ट्रक्चर का आइडिया देते हैं कि जो बेस स्ट्रक्चर है समाज का वो इकोनॉमिक रिलेशन से तय होता है, जो कि मोड्स ऑफ प्रोडक्शन और मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है। यानी मिसाल के तौर पर जिनके हाथ में समाज की अर्थव्यवस्था होती है वही सुपर स्ट्रक्चर यानी कल्चर, पॉलिटिक्स, समाज को कंट्रोल करते हैं। जब आप अमेरिकन समाज में देखेंगे तो जो एफ्री, एफ्रो अमेरिकन हैं अमेरिकन समाज में, एफ्रो अमेरिकन को जब भैया अपनी इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस ही नहीं दे रखी, इकोनॉमिक्स पे उनका कंट्रोल ही नहीं है, रिसोर्स पे सारा व्हाइट्स का कंट्रोल है, बल्कि जो एफ्रो अमेरिकन है वो खुद भी एक ऑब्जेक्ट, एक वस्तु है प्रोडक्शन के अंदर, वो खुद भी एक ऑब्जेक्ट है प्रोडक्शन के अंदर, उसे भी जब ओन यानी इंसान को, एफ्रो अमेरिकन को ही ओन कर रखा है, वो खुद एक एक, एक कड़ी है, एक मशीन की तरह उनको खरीद रखा है व्हाइट्स ने। तो जब इकोनॉमिक कोई पावर नहीं है अफ्रो अमेरिकन के पास तो कैसे पॉलिटिकल, सामाजिक ये सब हो सकता है। तो अब देखेंगे जनरल Racism का एक असर ये भी हुआ अफ्रीकन अफ्रो अमेरिकन पे कि वो इकोनॉमिकली एकदम कमजोर हो गए। इसी का असर दिखता है, इसी वजह से तो Racism के असर की वजह से ही Dunbar की माँ, जैसे कई एफ्रो अमेरिकन का पैसा नहीं होता था अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए, नो मैटर उनके बच्चे कितने टैलेंटेड थे, उनके सपने पूरे नहीं हो पाते थे। ये सपने पूरे ना होने का जो दुख है, ये भी आपको Sympathy Poem में देखिएगा नजर आएगा। तो मैं आपको बता रहा था कि थे वाइट, मतलब वाइट अमेरिकन थे, उन्होंने बाद में जाकर जब देखा कि ल-, Paul Laurence Dunbar में कितना टैलेंट है, तो उनको ऑप्शन दिया कि मैं तुम्हें स्कॉलरशिप कुछ पैसे दे देता हूँ, तुम अपना जो लॉयर बनने का ख्वाब था जो पैसों की कमी से नहीं कर पाए थे वो पूरा कर लो। पर डनबर ने उनका जो ये प्रपोजल था स्कॉलरशिप, उसको नकार दिया। इसका कारण ये भी हो सकता है खुददार रहे, खुददार हैं, उनकी कविताओं में भी आप देखोगे एक सेंस ऑफ आइडेंटिटी है, तो इसलिए भी मना कर दिया होगा कि नहीं भाई एहसान नहीं लेंगे इनका। दूसरा कारण जो ज़्यादा प्रैक्टिकल लगता है कि इस समय तक आते आते डनबर की कविताएं भी इतनी छपने लगी थी, उनको इतना पैसा मिलने लगा था राइटिंग से कि उनको लग रहा था कि अब इससे ही काम, अब वो राइटिंग की फील्ड में चले गए हैं, राइटर की तरफ एस्टैब्लिश हो गए, तो अब लॉयर का वापस पढ़ाई शुरू करना शायद राइटिंग के करियर को डिस्टर्ब करता। पर उन्होंने लिखा, लिखते रहे और वो पहले एफ्रो अमेरिकन बने जिनको ना सिर्फ नेशनल रिकग्निशन मिली बल्कि इंटरनेशनल तौर पे भी उन्हें जाना गया 34 इयर्स की लाइफ के अंदर। तो as a poet, as a writer वो सक्सेसफुल रहे। ये दुख की बात है कि वो बहुत ज़्यादा लिख नहीं पाए उम्र की वजह से, लेकिन अगर और भी लिखते तो उनकी ख्याति बहुत ज़्यादा और भी ज़्यादा होती। पर उनको आज भी पढ़ा जा रहा है, उनके समय में पढ़ा जा रहा था। बल्कि Harlem Renaissance एक पीरियड है अमेरिका के इतिहास में, आप देखेंगे नाइनटीन ट्वेंटीज़ के दौर में Harlem Renaissance आया। जो लिटरेचर वाले स्टूडेंट्स हैं, I think you would be familiar with this. Harlem Renaissance एक रिवाइवल था एफ्रो अमेरिकन्स के म्यूजिक, आर्ट, लिटरेचर का। न्यूयॉर्क में एक जगह है हार्लेम, मैनहट्टन में, वहीं से ये, अ, मूवमेंट चली। तो उस समय पर जो ब्लैक अमेरिकन्स थे, जो नाइनटीन ट्वेंटीज़ के थे, उन्होंने डनबर की कविताओं को, जिसमें Sympathy बहुत इंपॉर्टेंट कविता है, वो वापस से रिवाइव हुई। Harlem Renaissance में आप देखेंगे जो इंपॉर्टेंट राइटर्स, अगर आपने सुना होगा, एक लैंगस्टन ह्यूज हैं और एक जोरा नील हर्स्टन है, ये दो इंपॉर्टेंट पोएट्स हैं जो उस समय पर रहे। तो आप देखेंगे डनबर को कंटिन्यूअसली आने वाले आगे उन, उनके बाद के राइटर्स ने भी पढ़ा है और जाना है, और वो उनमें बात है क्योंकि जो उनकी थीम्स हैं, जो इंसानियत है, जो ह्यूमनिज्म है उनकी कविताओं के अंदर, जो ह्यूमन दुख है, जो इंसान की सफरिंग पर, वही यूनिवर्सलाइजेशन जो है, क्योंकि जहाँ भी सफरिंग होगी, जिस पर भी होगी, जिसके साथ भी डिस्क्रिमिनेशन होगा। अगर भारत के अंदर हम आप देखेंगे दलित लिटरेचर आप पढ़ते हैं, या एक ऐसा इंसान जिसने भी समाज की भेदभाव को झेला है, वो जिहालत, वो, वो ह्यूमिलिएशन झेली है, वो डनबर से बहुत रिलेट करेगा, उसको लगेगा ये मेरे दुख की बात कर रहा है, वो सिंपथाइज करेगा, उसी से Sympathy है, वो सिंपथाइज करेगा उनकी पोएम के साथ। एक इंटरेस्टिंग बात, लास्ट कुछ एनेक्डोट्स बताता हूँ। आप देखेंगे जिस समय डनबर लिख रहे हैं, क्योंकि वो पॉपुलर पोएट है, तो उनके साथ जो उस समय के एबॉलिशनिस्ट, यानी जो स्लेवरी को अबॉलिश करना चाहते थे और, अ, उस स्लेवरी को अबॉलिश करने वाले लोग थे, जो रिफॉर्मर्स थे, जैसे बुकर टी वॉशिंगटन, मैंने बताया था, जिन्होंने अप फ्रॉम स्लेवरी लिखी है, उसके बाद फ्रेडरिक डगलस हो गए, इन लोगों ने भी डनबर को काफ़ी सपोर्ट किया, उनको सराहना दी। और बल्कि तो एक ऐतिहासिक स्टेटमेंट भी है कि बुकर टी, अ, फ्रेडरिक डगलस ने कहा, Dunbar पर फ्रेडरिक डगलस कहते हैं, one of the sweetest songsters his race has produced and a man whom he hoped great things. उनसे बहुत उम्मीदें हैं और वो उनकी रेस के एफ्रो अमेरिकन के एक गाते हुए कवि हैं, वो उनके बारे में उनके दुख को एक्सप्रेस करते हैं। तो आप देखेंगे अपने साहित्य को, अपनी कविताओं को और बेचकर Paul Laurence Dunbar अपना जीवन चलाते रहे, अपनी इनकम को सपोर्ट करते रहे। इंटरेस्टिंग बात है, जब मैंने बताया वो एक एलिवेटर ऑपरेटर के तौर पर जब काम करते थे तो उसमें उनको लिफ्ट ऑपरेट करनी होती थी। तो इंटरेस्टिंग बात है, वो अपनी किताबें लेकर रहते थे और लिफ्ट के अंदर जो भी लोग चढ़ते थे उन्हीं को अपनी किताबें बेच दिया करते थे। तो ऐसे उनकी कविताएं पूरे धीरे धीरे अमेरिका में पढ़ने लगे, बिकने लगी। अपने जीवन के अंतिम दौर के अंदर जब उनकी, उनको पता नहीं था उनको जब बीमारी हो गई थी, तो वो अपने जीवन के अंतिम दौर में L O C जो है, यानी लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस है जो वॉशिंगटन के अंदर अमेरिका की ऑफिशियल लाइब्रेरी है, उसमें क्लर्क की जॉब पर, क्लर्क की पोस्ट पर काम कर रहे थे। उस नौकरी के अंदर भी हमारे जो Paul Laurence Dunbar है बहुत खुश नहीं थे, उनको वहां पर भी कैद महसूस होती थी। और आपके लिए ज़रूरी है जानना, क्योंकि आप देखेंगे वहां उसी दौर में जब वो L O C में, लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस में काम कर रहे हैं, वहीं पर जो डिस्क्रिमिनेशन उन्होंने महसूस की कंटिन्यूसली करते रहते थे, एग्जिस्ट कर रहे थे एक ऐसे देश में जहाँ वाइट सुप्रीमेसी थी, जहाँ पर ब्लैक्स जो है, जो उनके जैसे लोग हैं, उनको लुक डाउन अपॉन किया जाता है, उनको बराबरी नहीं है, कानूनी तौर पर उन्हें इक्वालिटी नहीं मिलती थी। तो वहां पर काम करते हुए उस सेंस ऑफ एलियनेशन, उस सेंस ऑफ जो मेलनकॉली, वो लगता है कि क्या है जीवन का मतलब, क्यों ऐसा जीवन जीना पड़ रहा है जहां पर हमें इंसान भी नहीं समझा जा रहा, वो उनकी जब हाइटेंड वहां बढ़ गई है सेंस ऑफ उनकी एलियनेशन, ये उसी समय में उन्होंने Sympathy Poem लिखी जो 1899 में छपी।
हेलो एवरीवन, अगर ये वीडियो आपने यहाँ आखिर तक देखा है तो thank you so much. Video अच्छा लगा तो लाइक बटन दबाइए, और भी अच्छा लगा तो subscribe to my channel and press the bell icon, because जल्दी ही मैं इस वीडियो का सेकंड पार्ट डालने वाला हूँ जिसके अंदर मैं एफ्रो अमेरिकन हिस्ट्री जो मैंने जैसा वादा किया था मैं उसके बारे में बात करूंगा। हम उस पूरे इतिहास को समझेंगे अमेरिकन हिस्ट्री में एफ्रो अमेरिकन ने कैसे अपने राइट्स के लिए फाइट किया है। तो वो वीडियो आपका ताकि मिस ना हो, आपको अपडेट मिल जाए, तो don't forget to press the bell icon. तब तक आप अपना ख्याल रखिए, कुछ बढ़िया नई चीज़ पढ़ते रहिए। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए वीडियोस में कि आपको क्या पढ़ना पसंद है जिस पर हम बात कर सकते हैं, और फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।